आप सभी श्रवण कर रहे हैं वीतराग श्रमण भगवान महावीर की अमृतमय वाणी श्री आचारांग सूत्र के छोटे छोटे सूत्रों के माध्यम से। आगे अन्य सूत्र के माध्यम से आगमकार कहते हैं, नो उच्चा वयम मणम नियन छिज्जा। इसका अर्थ अभिप्राय है, संकट में मन को ऊंचा नीचा अर्थात डावाडोल नहीं होने देना चाहिए। संकट साधु जीवन में भी आ सकता है, संकटग्रस्त के जीवन में भी आ सकता है। संकट क्या है? बहुत तरह की बातें हो सकती हैं। शारीरिक कष्ट आ गया, रोग तकलीफ आ गई, मान अपमान का कोई प्रसंग आ गया, सामाजिक व्यवस्थाओं में कोई दिक्कत आ गई, तो किसी भी प्रकार के संकट के क्षणों में, परेशानी के दौर में अपने आप को डावाडोल ऊपर नीचे होने ना दे। संभाव, शांति, स्थिरता में रहे। आप कहोगे ऐसा होता है क्या? होता भी है, सबके साथ नहीं होता। कुछ ऐसे लोग देखने में आते हैं, साधु भी और गृहस्थी भी। संकट आया, मानसिक संतुलन नहीं खोते, धैर्य रखते हैं, कोई बात नहीं, संकट आया है ना, मुकाबला करेंगे, आराम से करेंगे और हम घबराएंगे नहीं, हम सही मार्ग पर चलेंगे। ये तूफान, ये कष्ट, ये तकलीफ आई है, चली जाएगी। ऐसी पॉजिटिव सोच रखने वाले लोग, ऐसे कर्म थ्योरी को मानने वाले लोग जीवन की पीड़ा परेशानी के दौर में डावाडोल नहीं होते। कुछ लोगों के गृहस्थियों के जीवन में आर्थिक संकट आते हैं, चलते हुए काम रुक गए, घाटे पड़ गए, अगली पीढ़ी में एक आधा बच्चा ऐसा निकल गया जिसने काफी नुकसान कर दिया। एक्चुअल में नुकसान कर दिया, ये भांडा हम उसको फोड़ रहे हैं, निश्चय में हमारे ही अशुभ कर्म का उदय आ गया। हमारा पुण्य उतर रहा है, कोई अशुभ कर्म का उदय आ रहा है, ठीक रहा हम किसी के भी सिर फोड़ दें। दुनिया में एक से एक बुद्धिमान लोग बैठे हैं, पैसे के मामले में वह ठीक ही ठीक है बेचारे, और ऐसे लोग हैं बहुत बड़े पढ़े लिखे तो नहीं हैं, पुण्य की गठड़ी साथ में है, और पुण्यवान लोग करोड़ों में खेलते हैं। तो सारा खेल पाप पुण्य का है, हमारे शुभाशुभ कर्मों का है। संकट के क्षणों में हम डावाडोल हों, टेंशन में जरूरत से ज़्यादा आ जाएं, अपना स्वयं बीपी बढ़ा लें, हम डिप्रेशन में आ जाएं, कोई मतलब नहीं है। ऐसे क्षणों में अपने आप को स्थिर रखना और एक ध्यान रखना, स्थिर चित्त वाला संकट से पार भी हो जाएगा, बुद्धि काम करती है। अब आपके घर के बाहर दस बदमाश खड़े हैं, हमला करना चाहते हैं, आप इतने घबरा गए, आपको ये भी नहीं पता लाठी डंडा कहाँ पड़ा है, किसको फोन करो, हाथ कांप गए, पांव कांप गए। मनोबल वाला व्यक्ति देखता है बाहर दस हैं, आमना सामना नहीं कर सकता, पीछे एक चोर दरवाजा है या पीछे छतों छत ऐसे निकल सकता हूं। शांत चित्त वाला तो कर लेगा, अशांत चित्त वाला नहीं करेगा। गाड़ी चलाते समय गाड़ी का संतुलन बिगड़ रहा है और आपका चित्त स्थिर है, अपने सेकंडों में ब्रेक लगाया, नियंत्रण करा, दाएं बाएं कट निकाला, कुछ इंच की दूरी से आप बच के निकल गए। अब ये महाराष्ट्र या साउथ की तरफ कोई नशेड़ी व्यक्ति ने अपनी पत्नी से बच्चों से छुटकारा पाने के लिए एक तेरह साल की अपनी बच्चियों का आओ बाहर घूमने चलते हैं। बच्ची बहक गई कि पापा घुमाने लेके जाएंगे। पापा के मन में क्या चल रहा है बच्ची को नहीं मालूम था। और वहाँ दक्षिण में गोदावरी नदी वगैरह बहती है, उसके किनारे पर कोई ब्रिज वगैरह था। बोले यहाँ सेल्फी पॉइंट अच्छा है, फोटो खींचेंगे। फोटो के चक्कर में लड़की को धक्का लगाया, लड़की का संतुलन बिगड़ा, वो नीचे जाने लगी। लड़की ने कोई पाइप पकड़ लिया, पाइप के नीचे एक पाइप और था जो थोड़ा मोटा था, उस पर पाँव टिका लिए और वो सोचा गई, वो तो भाग्य डर के मारे। लड़की तीन घंटे वहां बड़े धैर्य के साथ, अंधेरा बढ़ रहा है, तीन घंटे खड़ी रही और आवाज दे करके मोबाइल नंबर बोल करके किसी को इन्फॉर्म करवाया, अपनी सेफ्टी के लिए बुलाया, सारा इंतजाम हो गया। होपलेस हो जाओ, घबरा जाओ, डावाडोल हो जाओ, कोई मतलब नहीं है। कई बार झूठे समाचार आते हैं, सुन करके हम बौखला जाते हैं। धैर्य से रहो, सुनो, ए की सुनो, बी की सुनो, सार निकालो, समस्या का हल क्या है। वैसे ही हाथ पांव फुलाने का मतलब क्या है। तो साधु जीवन में भी कई प्रकार के उतार चढ़ाव आते हैं, कहीं बहुत मान सम्मान भी मिलता है, कहीं उपेक्षा भाव भी होता है, कहीं बहुत ज्यादा वाहवाही हो रही, कहीं नहीं भी होती, तो इसमें क्या दिक्कत है। ऐसे क्षणों में अपने आप को शांत रखो। मैं केवल औरों के मान सम्मान को प्राप्त करने के लिए मैं साधु नहीं बना। और हमारे यहाँ उत्तराध्ययन सूत्र में आता है, कोई साधु को वंदना कर दे राजा महाराजा धन संपन्न व्यक्ति तो फूल के कुप्पा ना हो जाए, और कोई वंदना ना करे तो मुरझा ना जाए। हर हाल में अपने मस्त रहे, आनंद में रहे। अगला सूत्र कहा है, रायणीयस भासमानस वा व्याग्रे मानस वा नो अत्राभासम भासिज्जा।
बड़ा व्यवहारिक सूत्र है ये। अपने से बड़े गुरुजन, अपने से बड़े गुरुजन जब बोलते हों, विचार चर्चा करते हों, तो उनके बीच में ना बोलो, बीच में टांग ना अड़ाओ। अब दो बड़ी दीक्षा वाले, दो बड़े ज्ञानी चर्चा कर रहे हैं और तीसरा पास में आके खड़ा होकर बीच बीच में कुछ कुछ उल जलूल बोले तो व्यवहार में अच्छा नहीं है और किसी को भी नहीं बोलना चाहिए। और कई बार मैंने देखा है ऐसे ज्ञानी विद्वान साधु जब जब चर्चा करते हैं उनके सोच का लेवल ऊंचा होता है और एक छोटा साधु या साध्वी, छोटा अनुभव, छोटी दीक्षा, कम ज्ञान, वो बीच में बोले तो कई बार डपट देते हैं कि आपको बीच में बोलने की जरूरत नहीं, हम चर्चा कर रहे हैं ना, आप अब खाली सुनना चाहो सुन लो, बीच में मत बोलो। घर में माता पिता, चाचा ताऊ, कोई भी बड़े दो लोग चर्चा कर रहे हैं घर की, गृहस्थी की, समस्याओं की, तो जवान पीढ़ी के बच्चे आकर के एकदम से ना बोलें। कभी मौका लगे अलग से कह सकते हैं मेरा व्यूज थोड़ा सा ऐसा है, बाकी आप बड़े हो, जैसा फैसला लो, जैसा उचित समझो वैसा करो। तो ये व्यवहारिक चीजें हैं, गृहस्थी में भी लोग इसका पालन करें, यहाँ तक कि समाज में भी पालन करें। और बेशक ठीक है कोई व्यक्ति किसी संस्था का सदस्य है तो ये विचार ना करे कि मैं प्रधान या सेक्रेटरी के बिल्कुल सामने टक्कर मारूं, ऐसा नहीं। ये कहे कि मेरा सुझाव ऐसा है, बाकी जैसा बहुमत या आप बड़े लोग उचित समझे वैसा करें। तो कहा है अपने से बड़े गुरुजन और गुरुजन के अतिरिक्त कोई गृहस्थी भी बड़े आपस में बात कर रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तो उसमें बीच में ना बोले। अगले सूत्र में कहा है मणम परिजाणई से निगंथे। कहा है जो अपने मन को अच्छी तरह से परखना जानता है वही सच्चा निर्ग्रंथ साधक यानी साधु है। अपने मन को अच्छी तरह जो परखना जानता है। आप कहोगे भी मन को कैसे परखा जाता है? मन को परखने का सिंपल तरीका है अपने आप से क्वेश्चन करना, अपने आप से प्रश्न करना। उदाहरण दे रहा हूं, एक साधु है, उसे क्रोध आ गया, तो अपने आप से पूछा तुझे क्रोध क्यों आया, तुम्हें तो क्रोध करना नहीं चाहिए था, चलो कोई बात नहीं, आ गया ना, आगे से नहीं करना। किसी प्रसंग में घमंड अहंकार आ गया तो अपने आप से प्रश्न करे, भाई तेने इतने शास्त्र पढ़े, इतनी नॉलेज तेरे को है, तो ठीक ठाक वैसे तो चलता है, आज तुझे क्या हो गया, आज तू क्यों विचलित हो गया, तेरे को ऐसे विचलित नहीं होना चाहिए था। तो जीवन में क्रोध आए, मान आए, राग आए, द्वेष आए, कोई मनोविकार आए, ईर्ष्या आए, कुछ भी आए, ऐसे में अपने आप से प्रश्न करो कि मैं कहाँ हूं। हम सभी लोग प्रतिक्रमण करते हैं, औरों से क्षमा याचना मांगते हैं, पक्षी को करते हैं, चातुर्मासी करते हैं, संवत्सरी करते हैं, क्षमा याचना, क्षमा याचना, क्षमा याचना। सबसे बड़ी बात क्षमा मांगने का भाव आ जाए, यही बड़ी बात है। वो क्षमा किस प्रकार की, उसका विश्लेषण तो चलो बाद में कर लेंगे, पहले भाव तो बने, झुकने की भावना तो आए, नमने की भावना तो आए। और मान लो अधिकांश हम औरों को क्षमा कर देते हैं, लेकिन आज बड़ा भारी द्वेष आ रहा है, बड़ा भारी सामने वाले पर नाराजगी आ रही है, तो एकांत शांत वातावरण अपने आप से प्रश्न करे, तेरी क्षमा आज कहाँ विदा हो गई थी, तेरे में सही क्षमा का भाव क्यों नहीं आया, और तो बार बार अपने मार्ग से विचलित क्यों हो जाता है। मन में कोई विकार आया और विकार मन में आया, हम स्वयं जान रहे कि मेरे में आया, किसी को मालूम नहीं। तो जब प्रतिक्रमण करे और ना भी करे, बिना प्रतिक्रमण के भी कभी भी हम MicchamiDukkadam दे सकते हैं, अपने आप का अवलोकन कर सकते हैं, अपने दोषों की आलोचना निंदा कर सकते हैं। और कल ramnik muni कह रहे थे, आप गिर गए तो क्या दोबारा उठोगे? नहीं उठेंगे। एक गलती कर दी क्या बार बार करेंगे? उसे सुधारने की कोशिश करें। नियम टूट गया दोबारा से और आगे बढ़ जाइए। आपके यहाँ पर मैंने कुछ मील देखे हैं जहाँ धागा बनता है, अब धागा बनते बनते टूट गया तो ऑटोमेटिक मशीन है, मशीन खड़ी हो गई, धागा दोबारा से जुड़ गया, अब तो ऑटोमेटिक से जुड़ भी जाता है, धागा फिर बनना शुरू हो जाता है। अब धागा वहां टूट गया कि आगे धागा बनाना बंद कर दें। ऐसे ही हम सब छदमस्त हैं, और जब तक छदमस्त हैं गलतियों की संभावना तो रहेगी, लेकिन इतना अलर्टनेस बना रहे कि गलतियों के प्रति हम अवेयर रहें कि बार बार नहीं करनी, हो गई ना, इसे सुधारो और आगे से इस गलती को बार बार रिपीट नहीं करना। तो इस तरह से हम अपने आप का अवलोकन करें, अपने आप को परखें, साधु भी परखे और श्रावक श्राविका भी परखे, हर कोई अपने आप को परखे। परखेंगे तो एक दिन हमारा ये बर्तन मंज के साफ सुथरा अच्छा हो जाएगा, बाहर से भी चमकेगा और अंदर से भी चमकेगा। आगे कहा है अणुविभाषी से निगंथे। अणुविभाषी से निगंथे का मतलब है जो विचार पूर्वक बोलता है वही सच्चा निर्ग्रंथ है। जो विचार पूर्वक बोलता है वही सच्चा निर्ग्रंथ है।
बहुत से साधु साध्वी प्रवचन देते हैं, तो प्रवचन देते समय ऐसा तो नहीं होता ना होना चाहिए, अरे जो पाटे पे जाके दिमाग में आएगा बोल देंगे, इसके प्रवचन की क्या टेंशन पालनी है और कुछ सुनाना ही तो है। वहां मिस्टेक होने की संभावना रहेगी। जो विचार पूर्वक नहीं बोलता कई बार स्वयं अपनी मान्यता के सिद्धांतों के खिलाफ बोल जाता है, कभी-कभी असत्य बोल जाता है, कभी-कभी तीखा बोल जाता है, कड़वा बोल जाता है। क्या कड़वा बोलने से लोग सुधरेंगे? मीठा बोलने से लोग नहीं सुधरेंगे। मीठा बोलने का अभिप्राय इतना है, हम लोगों को ये बतला दें ये सही है, ये गलत है, फैसला आपका। एकदम से जनता ना कभी सुधरी है ना कभी सुधरेगी। भगवान महावीर के समय में भगवान महावीर ने उपदेश दिया, क्या सारी दुनिया सुधर गई थी? श्री कृष्ण ने गीता का संदेश दिया, क्या सारी दुनिया सुधर गई? ये तो ज्ञान की ज्योत है, जो आएगा, जानेगा, समझेगा, उसके जीवन का विकास होगा। और सही मायनों में हमारे यहाँ के हिसाब से मैं कह रहा हूँ, ज्यों ज्यों आपका सम्यक तो मजबूत होता जाएगा, आपके सुधार की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी। जब तक आपके जीवन में घोर मिथ्यात्व और हल्का मिथ्यात्व है, आपका भाव ही नहीं बनेगा अच्छे आचरण का, सुधरने का विचार ही नहीं आएगा। चाहे उनके आसपास में कितने साधु आके चले जाएं, कितने माता पिता रिश्तेदार कह दें, कोई असर नहीं होना। जब सम्यक्त्व का उदय आता है, मन करता है संतों के पास जाऊं, त्याग करूं, कुछ तप कर लूं, कुछ भगवान की वाणी सुन लूं, सामायिक संवर कर लूं, स्वाध्याय कर लूं, तो सम्यक्त्व का जैसे जैसे उदय विकास होगा, वैसे वैसे आपके जीवन का सुधार होगा। तो कहा कि जो विचार पूर्वक बोलता है वही सच्चा निर्ग्रंथ है। हमारे साधु समाज में कभी-कभी कुछ साधु साध्वियों को एक भ्रम हो जाता है, और वो भ्रम क्या है? हम तो खड़तल हैं, हम तो स्पष्टवादी हैं, हम किसी से डरते वरते नहीं हैं। तो ऐसे साधु साध्वी ज्यादा मात्रा में कुछ का कुछ बोल जाते हैं और उसमें सुनने वाला वर्ग सारा एक जैसा होगा जरूरी नहीं है। कई लोग बर्दाश्त कर जाते हैं, कुछ लोग मन में सोचते हैं आना ही नहीं, कल से नहीं आना, क्या सुना रहे हैं ऊट पटांग, ऐसा कई बार ख्याल मन में आ जाता है। तो ऐसा नहीं, साधु के लिए कहा विचार पूर्वक बोले। एक बार डॉक्टर राधा कृष्णन जो बड़े विद्वान दार्शनिक थे, किसी विश्वविद्यालय के छात्र संघ के उनकी कार्यकारिणी के प्रमुख लोग आए, उन्होंने निवेदन कर रखा था, सर आपको आना है और हमारे कॉलेज के अंदर हजार डेढ़ हजार बच्चों को, युवक युवतियों को, कॉलेज के छात्र छात्राओं को संबोधित करना है। राधा कृष्णन जी ने कुछ दिन पहले स्वीकृति दे दी और दिन निश्चित कर दिया। अब जो दिन निश्चित था उस दिन वो छात्र संघ के युवक गाड़ी लेकर के आए और जब गाड़ी लेकर के आए तो राधा कृष्णन जी लॉन में थोड़ा चहलकदमी कर रहे थे, घूम रहे थे और ऐसा लग रहा था कि कुछ चिंतन चल रहा है। तो छात्र गए, प्रणाम किया, कहा सर हम आ गए हैं, गाड़ी तैयार है। बोले घड़ी देखी, बोले ठीक है अभी चलते हैं। गाड़ी में बैठ गए। रास्ते में उन छात्रों ने एक जिज्ञासा प्रकट करी, सर आप कहीं पर स्पीच देते हैं, भाषण देते हैं, तो आपको कुछ तैयारी करनी होती है क्या? बोले हाँ भाई, हम कितने ही विद्वान हों, हमारे को देखना पड़ता है कौन सा कॉलेज है, कौन सा प्रांत है, छात्रों का स्टैंडर्ड देखते हैं, सब्जेक्ट देखते हैं, और नेगेटिव बात नहीं करनी है, पॉजिटिव बात करनी है, अच्छी बातें बतलानी है, उनमें नवीन ऊर्जा का संचार हो ऐसी कोई बात कहनी है, छात्र प्रेरित हो ऐसी बातें कहनी है, बहुत गूढ़ बातें नहीं कहनी, हम भी चिंतन करके बोलते हैं। तो जब डॉक्टर राधा कृष्णन जैसे व्यक्ति चिंतन करके बोलते हैं, और एक बार मैंने राम प्रसाद जी महाराज साहब से पूछा, मैं कहा महाराज साहब बड़े विद्वान हो, आपके प्रवचन, आपके ज्ञान की चर्चा सर्वत्र रहती है, तो आप प्रवचन में जाते कुछ सोच के जाते हैं, कुछ भी जाके बोलते हैं? बोले नहीं भाई, हम अपने विषय का अवलोकन करके जाते हैं, आज ये विषय है और इस विषय के कोई करंट विषय अभी वर्तमान में चल रहे उनको ऐड करते हैं और चिंतन करके बोलते हैं। गए उल जलूल कुछ भी बोला, ऐसे नहीं होता। तो बात सही है कि साधु का हर वचन सामान्य गृहस्थी के लिए आदरणीय है, पूजनीय है, लेकिन कब तक? जब तक साधु समाज वचन गुप्ती का पालन करेगा, साधु समाज विचार पूर्वक बोलेगा, तो उसके वचनों का आदर, मान, सत्कार और उसको आचरण में लाने का प्रयत्न गृहस्थी लोग करेंगे। तो विचार पूर्वक बोलना, और साधु साधुओं में जब चर्चा करे तब भी विचार पूर्वक बोलना, ये मेरे से दीक्षा में बड़े हैं, उम्र में बड़े हैं, ज्ञान में बड़े हैं, मैं कैसे विनय पूर्वक बोलूं, सम्मानजनक बोलूं, अपनी जिज्ञासा को किन शब्दों के माध्यम से प्रस्तुत करूं। तो ये सारी चीजें अध्ययन पर निर्भर करती हैं, विवेक पर निर्भर करती हैं, समझ पर निर्भर करती हैं। एक बार की बात है, दिल्ली चांदनी चौक बारादरी महावीर भवन का ऐतिहासिक जैन स्थानक। वहां विचरण करते करते एक एकल विहारी संत आए। संत थोड़े तपस्वी भी थे और अपने आप को अक्सर कहा करते थे, मैं फला का शिष्य हूं, मैं स्पष्टवादी हूं, मैं किसे दबता नहीं हूं। और उस समाज में, चांदनी चौक में, अग्रवाल जैन समाज और ओसवाल जैन समाज दोनों पहले भी रहते थे, आज भी रहते हैं। अब तो काफी हद तक घर ही कम हो गए हैं। और बड़ा रुतबे वाला क्षेत्र था, बड़े-बड़े साधु, बड़े-बड़े आचार्य वहां पर आया करते थे। तो महाराज जब पाटे पर बैठ के प्रवचन देने लगे तो कोई 20-25 साल पहले ओसवाल समाज अग्रवाल समाज में थोड़ी खींचातानी सी रही थी और वो खींचातानी थोड़ी कुछ साल खिंच गई थी। अब वो बिल्कुल नॉर्मल थी, ठीक थी, सब लोग नई पीढ़ी के बच्चे भूल भी गए थे। वो महाराज जो पुराने थे उन्होंने वो पुरानी बीमारी अग्रवाल ओसवालों की खड़ी कर दी, उसके बारे में बोलने लगे। तो वहाँ के विवेकशील, पढ़े लिखे, स्वाध्यायशील श्रावक खड़े हुए बोले, महाराज भगवान की वाणी आगम वाणी को सुनानी हो तो सुना दो, और यही पुरानी बातें कुरेदनी है तो कृपा करो Manglik सुना दो और आप ऊपर कमरे में पधारो। आईना दिखा दिया और वक्त वक्त पर आईना दिखाना पड़ सकता है यदि कोई ज़्यादा सीमा का उल्लंघन करे। तो कहने का मतलब यह है, साधु को अपने वचन विवेकपूर्ण तरीके से, समझदारी से बोलने चाहिए। आज मैं देख रहा हूं कुछ राजनीतिक दल साधुओं को प्रमोट करते हैं, प्रोजेक्ट करते हैं, बड़ी सभाएं करवाते हैं, पीछे से पैसा लगाते हैं, कुछ जमीनें आश्रम वगैरह बनवा देते हैं, और कह-, और वो राजनीतिक दल अपने दल के पक्ष में हवा बनाने के लिए उन साधुओं का यूज करते हैं। और साधु भी पता होते सोते यूज होते हैं। साधु को कभी किसी के प्रेशर में आकर के यूज नहीं होना चाहिए। विचार रखे कि मेरा कोई इंडिविजुअल राजनीतिक सोच कदाचित है भी तो उसको लेकर के इतना ज़्यादा विचलित ना हो कि वह सार्वजनिक रूप से इधर उधर की करनी शुरू कर दे। आवश्यकता है साधु विचार पूर्वक बोले। अगला सूत्र कहा है, अणुणु विभासी से निगंथे समा वैजा मौसम वर्णाए। कहा है कि जो विचार पूर्वक नहीं बोलता है, जो विचार पूर्वक नहीं बोलता है, उसका वचन कभी ना कभी असत्य से, झूठ से दूषित हो जाता है। बात भी सही है।
सोच के बोल रहे हैं तो हम सही से बोलेंगे, और बस बोलना है, सुपर फास्ट बोलना है, कुछ भी बोलना है तो उसमें कब झूठ निकल जाए पता नहीं। आप हो, हम हो, पॉलिटिशियंस हो, संसद में हो, विधानसभा में हो, जो सोच के चिंतन करके विचार पूर्वक नहीं बोलते, उनके मुख से झूठ निकलने की संभावना बनी रहती है। तो झूठ क्यों बोलें? लेकिन आज झूठ और सच को लेकर के लोग इतने हल्के हो गए हैं, बोल दिया तो क्या, नहीं बोला तो क्या। यानी झूठ बोलने पर लोगों में खेद का भाव, गिल्टी का भाव नहीं आता, हाय मैंने झूठ बोल दिया। कोई बहुत ही मामूली से कुछ लोग होंगे जो ऐसा महसूस करते मेरे से मुंह से झूठ निकल गया, और बड़े प्लानिंग से, बड़े सोच समझ के झूठ का ताना बाना बुन करके लोग बाग बोलते हैं। तो कहा है जो विचार पूर्वक नहीं बोलता उसका वचन कभी ना कभी असत्य से दूषित हो जाता है। उसे झूठ नहीं बोलना चाहिए, हड़बड़ी नहीं करनी चाहिए। और साधु को तो खास तौर पर साधु झूठ ना बोले। हमारे यहाँ साधुओं के लिए एक शब्द आता है, आपने कहा महाराज दर्शन देने पधारना, आपने कहा महाराज आहार पानी गोचरी के लिए पधारना, साधु कहता है जैसा अवसर होगा। अब साधु ये ना कहे हाँ मैं इतने बज के इतने मिनट पर शार्प पहुंच जाऊंगा, ऐसा नहीं, पहुंच जाए लेकिन ये नहीं कि वायदा करे। और मान लो कोई नया फ्रेशर है और उसने देखा साधु जी ने कहा था वो तो आए नहीं, तो उसके मन में एक आघात सा लगेगा, यार साधु भी झूठ बोलते हैं। तो साधु का वचन गिरता है। साधु ने कहा भाई जैसा अवसर होगा, प्रॉमिस कुछ नहीं है, जैसा होगा मैं अपनी ओर से कोशिश करूंगा। तो बहुत सारी चीजों में साधु कहते हैं जैसा अवसर होगा। एक शब्द और आता है, सूखे समाधे। सूखे समाधे आपके क्षेत्र को फरसने की भावना है। तो ये सारे जो वर्ड हैं ये वचन स-, गुप्ती को संभालने के हैं कि अपने वचनों को संभाल करके वाणी का, वचनों का सही उपयोग करें, अपने वचनों का दुरुपयोग हम ना करें। अगले सूत्र में कहा है लोभ पत्ते लोभी समावैज्जा मौसम वर्णाए। इसका अर्थ अभिप्राय है लोभ का प्रसंग आने पर व्यक्ति असत्य का आश्रय ले लेता है। लोभ का प्रसंग आने पर व्यक्ति असत्य का आश्रय ले लेता है।
अब देखिए, मन में ख्याल आया साधु जी के या साध्वी जी के, पर्युषणों के बाद संग आ रहे हैं, समाज आ रही है, उन्होंने पूछ लिया, कुछों की प्रवृत्ति भी होती है, जी हाँ कोई मांस खमण हुए हैं, कोई अठाइयाँ कुछ हुई हैं, पोषद कितने हुए थे। अब साफ साफ कह देना जितने हुए थे। इमेज बनाने के लिए ये कहे कि बाहर के लोग हैं, कम बताया तो क्या सोचेंगे, इनकी प्रेरणा से क्या धर्म ध्यान नहीं हुआ, क्या तपस्या नहीं हुई। अब तपस्या क्या कोई जबरदस्ती का सौदा है, प्रेरणा का है, साता का है, अनुकूलता का है, भावों का है। तो साधु साफ साफ कहे ना भी इतनी अठाई इतने बेले तेले हुए हैं, बड़ा चढ़ा के बोलने की जरूरत क्या है कि सामने वाले के सामने मेरी कोई इमेज बन जाएगी। प्रवचन में लोग 200 आते हैं, कहते हैं हाँ भी लगभग 200 के आसपास आते हैं, 200 के 400 कहने की क्या आवश्यकता है। और ये काम रागी भक्त भी करते हैं, कभी-कभी महाराज लोग भी कर लेते हैं। वचन भंग होता है, असत्य का दोष लगता है। क्या कोई रिकॉर्ड बन जाएगा कि मैंने बढ़ा चढ़ा के पेश कर दिए तो उससे कोई बहुत अच्छी इमेज बन जाएगी? ये कोई आवश्यक नहीं है। सही शब्द का प्रयोग करने का भाव रखे। चातुर्मास की विनती आई नहीं, या आई तो एक दो क्षेत्र से आई और कहे हाँ चार पांच क्षेत्रों से विनती चल रही है, क्या जरूरत पड़ी है, कहते भी हो जाएगा चौमासा, देख लेंगे जैसा होगा। तो बहुत सारे कई बार असत्य के शब्दों का, वचनों का प्रयोग करते हैं जो नहीं होना चाहिए, क्योंकि लोभ क्या है, इमेज क्रिएट करना। तो इमेज के चक्कर में झूठ का, असत्य का सेवन ना करें। लड़का 28 साल 29 साल का हो गया, रिश्ते वाला कोई टकरा गया, उसका बजट 40 लाख 30 लाख का है, और लड़के के पिताजी, ताऊ जी, चाचा जी या अन्य कोई, वो कह रहा नहीं जी 70 लगाने वाले तो आ चुके हैं, यानी वो ये कह रहे 70 से आगे बढ़ो तो विचार करें। इस प्रकार की बात कहने की आवश्यकता नहीं है। पैसे को लेके, लोभ को लेके असत्य का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ये लगा यार वो हमारा खास दोस्त है, खास रिश्तेदार है, और मैं कोर्ट में जाके जज के सामने झूठी गवाही दे दूं तो बेचारा बच जाएगा और अपना खास आदमी है। अब खास आदमी के चक्कर में झूठ बोलने के लिए कोर्ट जाना और गवाही देने से पहले कहना हाँ जी मैं सच बोल रहा हूँ, सच के अलावा कुछ नहीं कहूँगा, ये जो वर्डिंग कोर्ट की है, ठीक है वो वर्डिंग अपनी जगह पर है, लेकिन बोलने वाले झूठी गवाही वाले बड़े ट्रेंड होते हैं।
आंखें भी नहीं झपकती वहां पर जज के सामने, आंख से आंख मिला के झूठी गवाही फटाफट दे देते हैं, लेकिन न्याय प्रभावित होता है। आवश्यकता कि ऐसा काम ना करें और अपने लोभ के चक्कर में असत्य का सेवन ना करें। एक का सूत्र कह के अपनी बात को पूरा कर रहा हूं। अणुनुवियम पाण भोयण भोयम से निगंथे अदिन्नम भंजिज्जा। कहा कि जो गुरुजनों की अनुमति लिए बिना भोजन करता है वह अदत्त भोजी है, अर्थात एक प्रकार से चोरी का भोजन करता है। आप इसको समझिए, ये आप गृहस्थियों के लिए नहीं है, साधुओं के लिए है। मान लो साधुओं का टोला बड़ा है, पांच, दस, पंद्रह, बीस का ग्रुप है। पहले ऐसे खूब घूमा करते थे और आज भी कुछ परंपराओं बड़े बड़े टोले विचरण करते हैं। अब उस टोले में जरूरी तो नहीं है कि भाई सब, सबका उपवास हो या सबका ना हो। कुछ का उपवास हो सकता है, कुछ का एकासना हो सकता है। अब गोचरी लाने वाले साधु गोचरी यानी आहार लेकर के आए हैं। अब बड़े साधु जी महाराज ऊपर की मंजिल में, नीचे की मंजिल में, उस कोने में, उस कोने में विराजमान है। अब साधु ने सोचा अरे कौन पूछेगा, आज उनका उपवास है, एकासना है और हम तो अपना कर करा के नक्की करें। और उनको बिना पूछे, बड़ों को बतलाए बिना कोई साधु, कोई साध्वी आहार करती है तो उसके लिए कहा है कि वह साधु, वह साध्वी अदत्त भोजी है। अदत्त भोजी का मतलब चोरी का आहार कर रहा है। आपको चोरी कैसे होगी, गृहस्थियों कैसे मांग के लाए हैं? तो वैसे तो चोरी नहीं है, चोरी केवल इतनी है अपने गुरुजन को बतलाया नहीं। अब गुरुजन को बतला के आहार का सेवन करना ये विनय भी है, और ये तीन कारणों से है। पहला तो विनय है, दूसरा है व्यवहार। व्यवहार क्या है भाई, गुरु से पूछा है, हमने अपना व्यवहार प्रोटोकॉल हमने निभा लिया। और इसके अलावा ये अनुशासन भी है। अब किसी टोले में हर कोई अपनी मनमर्जी करता रहे, बड़े संत को बतलाए बिना चुपके से निकल गया, दो घंटे तक बाहर घूम करके, घूमना मतलब चाहे गृहस्थी के घरों में गया, कहीं घूमने गया, वॉक पे गया, अब वो घूम के आ गया, उस साधु को, बड़े साधु को पता ही नहीं कि कोई थानक में है नहीं है। तो इस प्रकार बड़ों की आज्ञा लेके कुछ कार्य करना ये व्यवहार भी है, अनुशासन भी है। और इस व्यवहार और अनुशासन को साधु भी पालन करें और आपके घर के बच्चे भी पालन करें।
आपके घर के बच्चे छोटे हों चाहे बड़े हों, कॉलेज में क्यों ना रह जाते हों, लेकिन ये कॉलेज वाले बच्चे कुतर्क ज़्यादा करने लग गए। अब हम बड़े हो गए, क्या हम बात बात में पूछेंगे, हमें पता नहीं है क्या? ये सब कुछ आप कितने ज्ञानी हो, कितने समझदार हो, लेकिन बड़ों के लिए तो आप बच्चे ही रहोगे और व्यवहार में आपको उनसे पूछ करके जाना चाहिए, आज्ञा लेकर के जाना चाहिए। आप इस प्रकार से आज्ञा लेंगे, काम करेंगे।